नमस्कार इन्होंने आज मुझे सीविय बुलाया है थोड़ी देर में घर से निकलूंगा पूरी मानदारी और सच्चाई से इनके सभी सवालों के जवाब देंगे जब कुछ गलत किया ही नहीं तो फिर छपाना क्या यह लोग बहुत ताकतवर हैं किसी को भी जील भीज सकते किसी को भी चाहे किसी ने कोई जर्म किया हो या ना किया हो कोई फरक नहीं पड़ता है बहुत पावरफुल लोग हैं कल से इनके सारे नेता चला चला के कह रहे हैं केजरीवाल को गिरफतार करेंगे केजरीवाल को गिरफतार करेंगे शायद बीजेपी ने सीब्याई को देरादेश दिया है तो CBA की क्या मज़ाल है फिर तो CBA गिराफ्टार करेजी इन्हें बहुत हएंकार हो गया कि सद्धा का हैंकार पावर का नशार किसी को कुछ नहीं समझते जिसको मर्जी धंक से रहते हैं जजंग को मीडिया वालों को पत्रकारों को नेताओं को व्यपारियों को द्योगपतियों को सब को धंकी देते फिरते हैं हमारी बात मानो ने तो जेल में डाल देंगे सब को जेल की धंकी देते हैं मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूं अपनी भारत मां से बे इंतहा महबत करता हूँ, जान दे सकता हूँ अपने मुल्क के लिए, मैं दस साल पहले राजनीती में आया, पहले सोचता था, मेरा मुल्क इतना पिछड़ा क्यूं है, मेरे लोग इतने गरीब क्यूं है, लोग अनपड क्यूं है, आजादी के 75 साल भी मेरे युवा बेरोज़गार क्यूं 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 अब पता चला कि ऐसा क्यूं क्यूं कि हमारे नेताओं को जनता की परवाई नहीं है हमारे नेताओं को बस 24 घंटे गंदी राजनीती करनी है हमारे ने तो बस 24 घंटे जेल में भेजने की दमकी देते रहते हैं इसको जेल में भेज देंगे उसको जेल में भेज देंगे इसको नहीं छोड़ेंगे उसको नहीं छोड़ेंगे यो लोग धंकी दे रहे हैं कि केज़िवाल को जेल में भीज देंगे भीज दो जरूर भेजो इससे क्या होगा देश की समस्यां इस दूर हो जाएंगी केज़िवाल को जेल में भेजने से सबको रोजगार मिल जाएगा सबको शिक्षा मिल जाएगी नहीं ना हाँ आपके एहिंकार की संतुष्टी जरूर हो जाएगी आठ साल में मैंने दिल्ली के सारे स्कूल ठीक कर दी है तीस साल में आपने गुजरात का एक एक भी स्कूल ठीक नहीं किया एक भी स्कूल जब आपको गुजरात में एक स्कूल में जाके फोटो खिचवानी थी तो उसके लिए भी आपको पूरे गुजरात में एक भी स्कूल ने मिला आपको टेंट में एक नकली क्लास बना के फोटो खिचवाने पड़ी आठ साल में मैंने दिल्ली में धेरों मोहला क्लिनिक खोल दिये अस्पताल बना दिये सबका इलाज मुफ्त कर दिया शांदार इलाज कर दिया 15 साल में मध्यपरदेश में आप से क्यों नहीं क्योंकि आपको करना ही नहीं है आपको देश से कोई लेना देना ही नहीं है आपकी बला से तो देश जाए भाड में बस आपकी सत्ता बनी रहे भारत दुनिया का नंबर वन देश बन सकता था आप जैसे नेताओं और पार्टियों ने अभी तक नहीं होने दिया अपने भर खड़ा हो गया अब भारत बेचैन है भारत को आगे बढ़ना है बहुत तेजी से आप जैसे राष्ट्र विरोधी लोग चाहे अब जो मर्जी कर लें लेकिन अब भारत रुकेगा नहीं भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना मेरी जिन्दगी का मिशन है अब यह एक 50 यूनिट से ज्यादा इंसुनिल लेता हूं इतनी शुगर होने के बावजूद ब्रश्टाचार के खिलाफ एक बार मैंने 10 दिन का और एक बार 15 दिन का इंशन किया था उस वक्त सभी डॉक्टरों ने कहा कि इतनी शुगर वाला मरीज भूखा रहेगा तो किसी हालत में ज अवजूद जिन्दा बच गया किसी के चमतकार से कम नहीं है भगवान मेरे साथ है आप क्यों के जिवाल ब्रश्टाचारी है मैं पहले इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था चाहता जितने मर्जी करोड़ों रुपे कमा लेता हूं उस नौकरी को लात मार के कई वर इधान मंत्री जी अगर केजरीवाल ब्रश्ट है तो दुनिया का कोई आदमी मांदार नहीं है केजरीवाल देश के लिए जीता है और देश के लिए मरेगा आप मुझे सौ बार सी बीडी बुलाओगे तो मैं सौ बार जाओंगा आप हम भारत के लोगों को परिशान कर सकत हैं पर अब आप भारत को रोक नहीं पाओगे भारत दुनिया का नंबर वन देश बन के रहेगा जैहंद